राजस्तान से भी आज सत्यान में नए कोरोना के पॉजिटिव केसे सामने आएं लगातार प्रुदेश भर में भी जो संकत है वो घहराता जा रहा है सत्यान में नए कोरोना के पॉजिटिव आज भी दर्स किये गए हैं प्रुदेश भर से अलवर से 58 सबसे जादा केसे आज दर्स किये गए और इसी खबर पर आधिक अपडेट के लिए अलवर से एवन समराता चंदर शेखर फिलाल पोल लाइन पर जोड़ चुके है चंदर शेखर एक प्रुकार का कोरोना विस्पोर्ट अलवर में आज हुआ 58 केसे मरीच विवाडियों की में हुआ है विवाडी वो द्योगिक नगरी है और बाहर के लोगों का यहां आवाजाई हो रही है जिसके कारण पोजट्व केसों की संख्या बढ़ती जा रही है विवाडी के अलावा तीजारा में 18 केस मिलें अलवर शेहर में भी 6 केस मिलें खाना गाजी में 9 केस मिलें रामगड में 5 इसनगड कोटकादि में 4 जार बांतूर और रहनी में 2 केस मिलें जैती बताना चौंगवा की जो प्रवार्टी है जो बाहर से आ रहे हैं दिल्शी हरियाना माराश गुजरात गोराना अलवर जिए में लेके आ रहे हैं ठीके कि प्रवासियों के द्वारा ये संक्रमन्ट फिल्हाल जो है मुख्यबिंदू है अलवर में पहले का तो क्या प्रशासन के द्वारा वहाँ पर पुक्ता इंतजाम नहीं के गए क्योंकि इनको प्रवासियों की तो एक एडवाईजरी है कि पहले ही आएंगे उसके बाद 14 प्रवाई तो कहीं ना कहीं लापरवाही कह सकते हैं इसे प्रशासन की आ फिर स्थानी प्रशासन की कह सकते हैं कि इतना अभी जो इस ता गंभीर सिच्वेशन है उसमें भी इस प्रुकार की धिलाई दी चारी है चंदुशिकर एक और चीस आप से जाना चाहूंगी चूकि आज 8 जून है आज से सरकार की रियायतों में और भी छूट बढ़ने वाली हैं मॉल्स रेस्टरांट है सब खुले वाले हैं तो अलवर में फिलहाल क्या विवस्ता है इस चीज़ की पॉजेटिव केस आ रहे हैं उनकी रिपोर्ट 10-15-15 दिनों बाद आ रही है जी जो रिपोर्ट देर से आ रही है उनी के कारण कोरणा के पॉजेटिव केस है वो बढ़ रहे हैं जी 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 तमाम जानकारी के लिए बहुत शुक्रिया चंदुशिकर राधिस्तान में लगातार कोरोना का संक्रुमेंट बढ़ता हुआ सत्यानवे केसिस आज भी सामने आया है लवर में एक तरीके से आज कोरोना का विस्पूर्ट देखने के मिला 58 केसिस और कोटा से इवन संवाराता अधिक जानकारी के साथ राजेंदर भार्दवाज फिलहाल फोलाइन पर राजेंदर कोटा के क्या स्थिय है फिलहाल कि अगर पॉजीटिव का आंकड़ा लगासार बढ़ता जा रहा है तो 525 को अगरा पोजीटिव के बात करें तो 12 कोरोना प्रोजीटिव मरीज अग सामने आए जेनर सरकार और राज़ी सरकार की डाइडलाइन के बाद में आज मोलों को खुला गया है बिलकुल सुनी के स्यवस्ता की गई गई गया है इसलिए पुरे फुक्ता बंदुबस किये गई साथ में जिसी एक और चीज बताना जाओंगा जिस तरह से कोरोना पोजीटिव का आत्मा लगातार बढ़ता जा रहा है वहीं सही नहीं कहीं कोटा के लिए एक राज की खबर ये भी है कि सही नहीं गई जो पोजीटिव मरीज हैं उनको डिशार्ट किया जा रहा है तो वो भी एक बड़ा अंकड़ा है तो जेकर कुल मिला के कोटा की इस्तिती की बात की जाए तो कोटा संबाद जितने भी मरीज हैं वो कोटा के न्यू मेडिकल को इस्पताल में बढ़ती है और लगातार यहां पर मरीजों को डिशार्ट किया जा रहा है तो एक रात की खबर ये भी ह कई एक संतो जनक बात बताए कि कोटा में अचानक से पहले एक विस्पोड देखने को मिला लेकिन आप सी सामजर से से उसे प्रशासन का कहे जनता का कहे या फिर सरकार का कहे इस चीज को कही ना कही डील कर लिया गया है फिलहाल जो प्रवासी वहां पर पहुंच रहे है या तो पहुंच सी नीकले है उनको कौरिंटी zip करने के ओर उनकी साम्पने की क्या वयवस्ताया है महां पर इती बिल् cả प्रवाशियों की बात करें प्रवासी मजदूरों की बात करें या उन लोगों की बात करें तो दूसरे प्रदेशों से आए है तो लगातार जिला प्रस नियुक्त जोटो को जागरुप करें पार नोग को सोचना गया जारुक्तो दे रही और अगरए के साथ सेंपटेंग या भी यहाा यहां पो प्रुटक सेंपलींग maa स्थे प्रूपжिड दीचल को कोरेंगे ह। है तो वहां पर जीरो मोबिलिटी की जाती है और जीरो मोबिलिटी का जो पहले जो दायरह था वो अजित्टा मगर जिलापरसासन ने जिस तरत आर्थी व्यवस्ता को भी चलाना एंज हर और कोरोना से लोगों को बचाना चींद्र पहलु पर जिलाप्रसासन और चेंदर और राच्टी सरकार काम कर रहे हैं तो लोगों को पर राच चरूर मैसुस हुई है मगर जैसी जन्ता को आज भी कुछ जाग रूख होने की जड़ पड़ेगी क्योंकि कहीं लोग तो कापी समझदार हैं कारन का इसक्राई प्रभाव है उसको हल्के में ले रहे हैं जो això बड़ता जा रहा है और लोगों का मुसम कोपन भी होता जा रहा है तो कहीं में लोगों में अभी जागरुकता बढ़ने की हापर आवशकता है तमाम जानकारी के लिए बहुत शुक्री आराजेंद्र कोरोना को हराने के लिए प्रतिबद प्रदेश सरकार इसी बीच में कोरोना का जो संक्रुमन है वो फैलता तो जा रहा है लेकिन रहात की बात यह है कि रिकवरी की जो दर है उसने भी अपनी गती को पकर लिया है 97 केसे कोरोना के आज भी प्रदेश भर से सामने आए अलवर से सबसे जादा 58 केसे सामने आए इसी बीच में लॉक वन प्वेस फिलहाल जारी है पुरे देश भर में उसी के तहत 8 जून से कुछ रियायते और जनता के लिए दी गई है और भरतपूर से एवन सब्वारता राजेंद्र जती फिलहाल अधिक जानकारी के साथ फोल लाइन पर जुड़ चुके हैं जो अपने ब्रतपूर मेडिकल कॉलेज को जो बोलोटन है वह आना बात यह एक और दो बजेक वीच में आता है आज को आज पता लगता है कि कि इसके प्र जो डेटेल आई है उसमें आज अभी सुब्स चार पॉजिटिव बता रहें फुल 670 पॉजिटिव पेस हैं हाला कि मैं बताना चाहूं कि 15 दिन के अंतराल में जो ही केशेज बढ़े हैं उन्होंने भरतपूर को ओट स्पोर्ड में लाकर रख दिया है जिए भरतपूर को बारत के मामले में राहिस्तान में करीब 8 में 10 नंबर पाता अब आज के स्थिति में राहिस्तान में 30 नंबर आ चुका है तो बरतपूर के हाला चिंता जनक होते जा रहे हैं और कोरना का बिस्वत लगातार जारी है अभी बताना चाहूंगा कि जाया तर जवह पर करफू लगा हुआ है जिए जो करफूर लगा है जो करफूर सेहर में आप जितने केसे जा रहे हैं दस्दिन के अंतरा है जिए इसको लेकर जाज बजार भी नो से तीन वे तक खोला गया है अन्य सामान को रहे हैं लेकिन सबसड़ी बात है कि बरतपूर जो बिस्विक्षात है गना तैला दो जान के लिए या परिनक इस तले मूजियम ठेट रहे हैं इनको भी चाहज़ है मंगल बार से खोले क इसको बाद जो लोग आएंगे संच्छा भी बढ़ेगी आज से होटल मॉल धरमसाला है होटल मॉल और यह भी खोले हैं इसके लावाब मंदिर मजिबावी बन हैं लेकिन अभी होटल मॉल खुलने के बाद गना खुलने के बाद या प्रका किस्तल का जो मूजियम अजाब इसको बाद लोगों से आवाजाई बढ़ेगी तो इसको अलात रहेंगे इसको सब्सक्राइब परसासन की बिल्कुल किस तरह से कंट्रोल करेगा बर्दपूर जिलेगा किस तरह से मैनेज बढ़ेगा यह को सूचनी है प्रसमें बन चुका है आना कि राहिस्तान में जी तमाम जानकारे के लिए बहुत शुक्री आपका प्रुदेश भर से कोरुणा की लेटेस्स अपडेट आपको दे रहे हैं और सिरोही से एवन समाना था लियाकत अली फिलहाल अदिक जानकारी के साथ फोल लाइन पर जुट चके हैं लियाकत आपसे जाना चाहूंगे सिरोही के फिलहाल क्या तस्वीर है कोरुणा के संधर्ब में देश में पोरेटीक के मामलें बढ़ रहे हैं उसी करमने सिरोही दिले में शर्द के कोर्स पॉजितिक के आपको में अल्टीव के मामले आचुटे क्या कश्पाई है कि तरफ से लगातार उप्चा जा रही है इसमें सबसे बड़ी रहात है कि अब तक एक सो तीन पूरोना पॉजेटीव मरी ठीप हो चुग है और उन सब को घर बेज दिया गया जी जैसी लियाकत एक और चीसाब से जाना चाहूंगी चुकि गुजरात बॉर्डर से लगता हु जा रही है और लगातार गुजरात बॉर्डर पर सिर्व जिल्ला है तो चुकि ऐसे में बहुत से गुजरात से इस्थानीय परवासियों का जिल्सिला जा रही है लेकि स्वास्ते विद्दा की तरफ से उनने 14 दिन के लिए कॉरंटीन किया जा रहा है साथ ही तो संदिक्त लोगों के सेंप्लिंग की जा रही है या किसी के संपर्क में आने वाले वेटीं आपैचान करके उने 16 दिन करके स््वास्ते विद्दा करियास गीर तरफ पॉरुना के लिए लर्टा हुए ओंए ची जानकारी आपने दी तमाम जानकारे के लिए बहूट शुक्रिया लोकेश, सत्यानवे नए कुरोना के पॉजिटिफ केसिस आज भी सामने आएं, इसी बीच में आठ जून आज हैं, तो सरकार के दौरा अनलॉक पेज में और रियायत आज दीचारी हैं, किस प्रोकार से सरकार साथ लेकर चलेगी इन सभी स्थितियों को? अपर पुजय निए गया गया है, मंदिर और बात करें मंदिर जाज़ा कर मजजीट को छोड़ ए रहा है, पिर सिक्षन संस्ताओं को फोड़ कर लगोर देखा जाए तो सभी इन जी तरफ हो चुके हैं, जी साती इस तरह से कोर्णा पोजिटिव सामने आ रहे हैं, तीक होने कोर्णा पोजिटिव सामने आ रहे हैं, फिर से certain बात कर दिए को मैस्तंचन को बात्रत सामने आ रहे हैं भी। जात तरह हैं। यह सब्सक्राइक सुपरी Day क्रमायश कुछ में हैं, jewelraft 네, ए 2 peel face 2 film लेवा है,व्यरक से हुख जोचन है इस दीछान में है फ जाएन आगड़ा चसा तो डाल कre recomand लेकिन जिसी तरह से स्थे पहले कर想rån,ञेकन भंट्रेबदु हैं लेकिन इस तरह से अग्क्रपूर श कोछेजigon में हुखना है कलो है और उसी तरह में बात करें तो परदेश के पहले पाइदान पर है जो राज़स्तान ठीक होने वालों की संक्या में हालां के मट्वितर भी लगाता था रहें कि जारा है लेकिन इस तरह से अज एक जो कोर्णा कोशितिव की मोत अब तक परदेश कि उनके परदेश में दोफसो जो कोरोना की मोत है वह हुए है जिस तरह से अब तक सब्सक्राइद की कोरोना से मोते साथ आई है और जेपर में 112 अब तक के जो कोरोना की पोजिटिव केर से उनमें 112 लोगों की जो मोत है वो हुई है जिस तरह से सरकार की जो तबाम कोश्चिन की जारी है को रोकने के लिए जो पालन करवाने का जो कारिया है वो सरकार की जो किया जा रहा है तब भी इस कोरोना संक्रमन को और रोकने में सरकार काम याव होगी जी तमाम जानकारे के लिए बहुत शुक्रिया लोकेश